हेलो दोस्तों नमस्कार, KP Teacher Academy में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम HINDI PEDAGOGY का 15 क्वेश्चन सेशन लगाएंगे जो कि CTET परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। वीडियो को लाइक एंड शेयर करें अपने दोस्तों के साथ में, जिससे जो भी स्टूडेंट CTET परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए वीडियो बहुत ही हेल्पफुल साबित होगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आपको आगामी वीडियो प्राप्त होती रहे। आज का हम फर्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। बच्चों की मौखिक भाषा का सतत आकलन करने का सबसे बेहतर तरीका है। फर्स्ट ऑप्शन है शब्द पढ़वाना, सेकंड है प्रश्नों के उत्तर पूछना, थर्ड है विभिन्न संदर्भों में बातचीत, फोर्थ है सुने हुए को दोहराने के लिए कहना। तो जैसे क्वेश्चन पूछा गया है कि बच्चों की मौखिक भाषा का जो सतत आकलन होगा वो किस प्रकार से किया जा सकता है। तो जैसे कि फर्स्ट ऑप्शन बोला जाए बोला गया है कि शब्द दोहरवाना या पढ़वाना। तो इसमें क्या होगा कि बच्चा क्या शब्द लिखे होंगे उन्हें पढ़ देगा, इजी सी बात है, इससे कोई ज़्यादा इफेक्ट पड़ेगा नहीं। दूसरा प्रश्न पूछना, लिखे हुए प्रश्न होंगे बच्चा उन्हें पढ़ देगा, इससे ज़्यादा भी अच्छा इफेक्ट नहीं पड़ेगा। और उसमें बोला है फोर्थ वाले में कि सुने हुए को दोहराने के लिए कहना, तो बच्चा क्या पहले सुनेगा फिर उसे दोहरा देगा, उससे भी अच्छा कोई इफेक्ट पड़ेगा नहीं। तो बेहतरीन इफेक्ट पड़ेगा वो पड़ेगा फोर्थ थर्ड के अकॉर्डिंग कि विभिन्न संदर्भों में बातचीत करना या बातचीत, क्योंकि बच्चा इसमें विभिन्न संदर्भों में अपने तरीके से तरीके अपने तरीके से बात करेगा या लिखित भाषा का प्रयोग करेगा। तो ये सबसे बेहतरीन तरीका होगा कि विभिन्न संदर्भों में बातचीत करना ही सतत आकलन का मूल्यांकन हो सकता है या सतत आकलन हो सकता है। तो सबसे बेहतरीन तरीका होगा थर्ड आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भाषा में सतत और व्यापक आकलन का उद्देश्य है। यहां पे भी भाषा में सतत और व्यापक आकलन की बात की जा रही है। तो फर्स्ट ऑप्शन है वर्तनी की अशुद्धियों के बिना लिखने की क्षमता का आकलन, सेकंड है भाषा के व्याकरण का आकलन करना, थर्ड है भाषा के मौखिक और लिखित रूपों के प्रयोग की क्षमता का आकलन, फोर्थ है पढ़कर समझने की क्षमता का आकलन। जैसे कि सेकंड बोला जा रहा है कि व्याकरण के बारे में, तो इस ऑप्शन को उठा देते हैं क्योंकि ये रटन प्रणाली की तरफ जा रहा है, तो इसे उठा देंगे। अब बात करते हैं फर्स्ट के अकॉर्डिंग कि वर्तनी और शुद्धियों के बिना लिखने की क्षमता का आकलन। तो यहाँ पे वर्तनी और अशुद्धियों के बिना लिखने की क्षमता का आकलन की बात की जा रही है, तो ये भी हमारा बेहतरीन आंसर नहीं होगा। पढ़कर समझने की क्षमता का आकलन, यहाँ पे सिर्फ पढ़कर समझ समझने की क्षमता की बात हो रही है, एक ही कौशल की बात हो रही है। और जो तीसरे में बोल रहा है वो कह रहा है इसमें कि भाषा के मौखिक और लिखित रूपों की और प्रयोग करने की क्षमता क्षमता का आकलन की बात की जा रही है। इसलिए जो बेहतरीन आंसर होगा वो हमारा यही हो जाएगा थर्ड वाला, क्योंकि यहाँ पे मौखिक लिखित रूपों के प्रयोग की क्षमता का आकलन किया जा रहा है, तो सबसे व्यापक और सतत आकलन की यही उद्देश्य होना चाहिए या होगा। थर्ड आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
भाषा कक्षा में विभिन्न दृश्य श्रव्य साधनों के प्रयोग का उद्देश्य नहीं है। देखो ये ऑप्शन पूछा गया है, नेगेटिव में क्वेश्चन पूछा गया है, क्योंकि सीटेट ये सब बहुत करता है कि नेगेटिव में क्वेश्चन पूछता है और हम क्या करते हैं पॉजिटिव में आंसर उसका देते हैं, इसलिए हमें ऐसा नहीं करना है। वीडियो को लाइक एंड शेयर करते हैं साथ साथ, और लाइक तो बनता है इतनी मेहनत करने के बाद में। अगर क्वेश्चन में कोई भी डाउट है तो कमेंट बॉक्स में लिखें, जिससे कि आगामी वीडियो में आपका हम डाउट क्लियर कर सकें। तो ऑप्शन देखते हैं। फर्स्ट ऑप्शन है आधुनिक तकनीक को कक्षा में लाना। सेकंड है सभी प्रकार के बच्चों की आवश्यकता ध्यान रखना। थर्ड है सीखने सिखाने की प्रक्रिया को रुचिकर बनाना। फोर्थ है विद्यालय प्रमुख के निर्देशों का पालन करना। देखो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है नेगेटिव में, तो मैं आंसर भी है नेगेटिव में देना है। यहां पर बात कर रहा है फर्स्ट ऑप्शन है आधुनिक तकनीक का प्रयोग करना, तो ये आंसर पॉजिटिव में हो जाएगा। सभी प्रकार के बच्चों की आवश्यकता ध्यान रखना, ये भी आंसर पॉजिटिव में है, क्यों मैं आंसर देना है नेगेटिव में। और रुचिकर बनाना इसके अकॉर्डिंग, तो ये भी आंसर क्या है पॉजिटिव में, और आंसर देना हमें इसके अकॉर्डिंग नेगेटिव में। इसमें क्या क्वेश्चन क्या बोला रहा है कि भाषा कक्षा में विभिन्न दृश्य साधनों के प्रयोग का उद्देश्य नहीं है, तो यहां पे आंसर हो जाएगा फोर्थ वाला कि विद्यालय प्रमुख के निर्देशों का पालन करना, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पाठ्य पुस्तक की भाषा, फर्स्ट ऑप्शन है बच्चों के घर व समुदाय की भाषा से मिलती जुलती होनी चाहिए। सेकंड है तत्सम प्रधान होनी चाहिए। फोर्थ है तद्भव प्रधान होनी चाहिए। थर्ड है अधिकाधिक कठिन शब्दों से युक्त होनी चाहिए। तो देखो सेकंड में बोला जा रहा है तत्सम और थर्ड बोला जा रहा है तद्भव, तो ये व्याकरण की तरफ जा रहा है, और यहाँ पे अधिकाधिक कठिन शब्दों की तो ऐसी चीजें तुम्हें नहीं करनी है पाठ्य पुस्तक के अंदर, तो इसलिए हमारे तीनों आंसर तो नहीं आएंगे, क्योंकि ये सब व्याकरण की तरफ जा रहे हैं और व्याकरण की हटंत प्रणाली है, इसलिए हम उधर नहीं आएंगे। तो हमें क्या करना है, पाठ्य पुस्तक हमारी कैसी होनी चाहिए, फर्स्ट के अकॉर्डिंग कि बच्चे की घर व समुदाय की भाषा से मिलती हुई होनी चाहिए, क्योंकि एनसीएफ कहता है कि बच्चों का करिकुलम जो पाठ्यचर्या होनी चाहिए वो उसके इन्वायरमेंट के अकॉर्डिंग होनी चाहिए जिसमें रहते हैं। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा फर्स्ट वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करते रहें दोस्तों के साथ में। प्राथमिक स्तर पर भाषा सीखने से तात्पर्य है, क्वेश्चन पूछा है प्राथमिक स्तर पर भाषा किस प्रकार से सीखी जाती है। फर्स्ट ऑप्शन है भाषा वैज्ञानिक तथ्य स्पष्ट करना। सेकंड है भाषा का व्याकरण सिखाना। थर्ड है उच्च स्तरीय साहित्य पढ़ाना। फोर्थ है भाषा का प्रयोग सिखाना। तो यहां पर बात की जा रही है फर्स्ट में कि वैज्ञानिक तथ्य स्पष्ट करना, हमें ऐसा नहीं करना है क्योंकि प्राथमिक लेवल की बात हो रही है क्वेश्चन में, तो भाषा सिखाने के लिए प्राथमिक लेवल में क्या करना चाहिए। यहां पे बात कर रहा है सेकंड में व्याकरण रटन प्रणाली की तरफ जा रहा है, ऐसे क्वेश्चन ऑप्शन तो मैं देखना ही नहीं है, तुरंत पढ़ो, मतलब उसमें व्याकरण देखा हटा दो, क्योंकि ये हमारे नेगेटिव आंसर होते हैं केवल ही, क्योंकि ऐसे प्रकार के क्वेश्चन आंसर आ जाए या ऑप्शन आए तो आप तुरंत हटा दो, उन्हें आंसर देंगे नहीं।
इसमें बात कर रहा है उच्च स्तरीय, हम बात कर रहे हैं प्राथमिक लेवल की, तो यहाँ पे उच्च स्तरीय पढ़वाना भी नहीं हमारे लिए, ये भी आंसर बेस्ट नहीं है। जो आंसर हो जाएगा हमारा फोर्थ वाला, क्योंकि भाषा का प्रयोग सिखाना हमारा प्राथमिक लेवल सबसे बेस्ट, बेस्ट तरीका होगा, क्योंकि हम भाषा सिखाने की बात कर रहे हैं। तो क्योंकि बच्चा अपनी अभिव्यक्ति कर सके, अपनी बात कह सके, तो हमारा यही प्रयोग होता है, सॉरी सिद्धांत होता है कि हम बच्चों को भाषा प्रयोग करने की क्षमता सिखाएं। तो आंसर हो जाएगा हमारा फोर्थ वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वीडियो को लाइक करते रहें साथ ही साथ। घर की भाषा और विद्यालय में पढ़ाई जाने वाली भाषा, ऑप्शन देखते हैं। फर्स्ट है सदैव टकराव से गुजरती है, सेकंड है सदैव समान होती है, थर्ड है समान हो सकती है, फोर्थ है सदैव अलग होती है। तो क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि घर की भाषा और विद्यालय की भाषा कैसी पढ़ाई जाने वाली हो सकती है, इसमें कारण पूछा है। देखो एनसीएफ क्या कहता है हमारा, एनसीएफ कहता है कि बच्चे की जो घर की भाषा और विद्यालय की भाषा भाषा जो होती है वो कैसी होनी चाहिए, मिलती जुलती होनी चाहिए, क्योंकि जिस इन्वायरमेंट में बच्चा रहता है उसके अकॉर्डिंग पढ़ाई जाने वाली करिकुलम होगा या पाठ्यचर्या होगी या पाठ्य पुस्तक होगी, तो उससे क्या बच्चा आसानी से सीख जाएगा। तो इसलिए और ऑप्शन होता है हमारा थर्ड वाला कि समान हो सकती है, तो इसीलिए यही बेस्ट हमारा आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करते हैं अपने दोस्तों के साथ में। प्राथमिक स्तर पर हिंदी भाषा शिक्षण के लिए सबसे अधिक महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि प्राथमिक लेवल पर हिंदी भाषा शिक्षण के लिए सबसे महत्वपूर्ण क्या है। ऑप्शन देख लेते हैं। ऑप्शन हमारा फर्स्ट प्रयोग के सॉरी भाषा प्रयोग के अवसर, सेकंड है पाठ्य पुस्तक, थर्ड है उच्च स्तरीय तकनीकी यंत्र, फोर्थ है व्याकरण नियमों का स्मरण। तो देखो यहाँ पे ऑप्शन में आया है फोर्थ वाले व्याकरण नियमों का स्मरण, इसे हम हटा देंगे, इसमें हमारा आंसर नहीं होगा ऑप्शन में। फर्स्ट में दिया है भाषा प्रयोग के अवसर और सेकंड में दिया है पाठ्य पुस्तक। तो यहां पर बात कर रहा है भाषा शिक्षण के लिए सर्वोच्च सबसे अधिक बेस्ट तरीका पूछा जा रहा है प्राथमिक लेवल पे। तो यहां पे ओनली पाठ्य पुस्तक के बारे में बात की जा रही है और यहां पे उच्च स्तरीय तकनीक की बात की जा रही है। मगर यहां पे जो फर्स्ट ऑप्शन बोल रहा है वो क्या है, फर्स्ट ऑप्शन क्या कह रहा है कि भाषा प्रयोग के अवसर देना। हमें प्राथमिक लेवल पर जितने भी हमारे स्टूडेंट्स होते हैं क्लास में हमें भाषा प्रयोग के ज्यादा से ज्यादा अवसर देंगे तो उनका भाषा शिक्षण अच्छी तरह से हो पाएगा और अच्छी तरह से भाषा प्रयोग कर पाएंगे या उन्हें समझने बोलने के अवसर अधिक से अधिक हमें देने होंगे। इसलिए आंसर हो जाएगा हमारा फर्स्ट वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करते रहें दोस्तों के साथ में।
हिंदी प्रयोग के विधिवत स्वरूप को जानने के लिए सर्वाधिक उपयोगी साधन हो सकता है। क्वेश्चन बोला गया कि हिंदी प्रयोग के विधिवत स्वरूप को जानने के लिए उपयोगी साधन हो क्या हो सकता है। क्वेश्चन में यह पूछा जा रहा है, ठीक है। क्वेश्चन देखते हैं, ऑप्शन देखते हैं इसके। बाल साहित्य का विधिवत उपयोग, जैसे फर्स्ट बोल रहा है। सेकंड देखते, देखते हैं शिक्षण की विधिवत सॉरी शिक्षण की विधियों का संपूर्ण ज्ञान। थर्ड है सुंदर ढंग से छपी पुस्तकें। फोर्थ है उच्च स्तरीय लेखन सामग्री। तो जैसे कि इसमें बोले जा रहा है क्वेश्चन में कि उच्च स्तरीय लेखन सामग्री फोर्थ के अकॉर्डिंग हमारा ये आंसर नहीं होगा, क्योंकि उच्च स्तरीय की हम बात कर रहे हैं, प्राथमिक लेवल पर जा रहे हैं और उच्च स्तरीय सामग्री लिए सुंदर पुस्तकें छपी। हमारा उद्देश्य क्या है पाठ्य पुस्तक में कि क्या हमें बच्चों को सिखाना चाहिए, इससे फर्क नहीं पड़ता कि सुंदर छपी पुस्तकें होनी चाहिए, ठीक है, क्योंकि विद्वत स्वरूपों के बारे में बात हो रही है। शिक्षण विधियों का संपूर्ण ज्ञान, हाँ शिक्षण विधियों का संपूर्ण ज्ञान हो सकता है, मगर हमें पढ़ाना किस तरीके से चाहिए उसका साधन के बारे में पूछा जा रहा है। तो सबसे बेस्ट हो जाएगा आंसर फर्स्ट वाला, क्योंकि बाल साहित्य का विधिवत प्रयोग, अगर हम बाल साहित्य का अच्छी तरह से प्रयोग करेंगे तो बच्चों अच्छी तरह से सीख पाएंगे, तो इसलिए फर्स्ट से बेस्ट आंसर होगा फर्स्ट वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वीडियो को लाइक एंड शेयर करते हैं अपने दोस्तों के साथ में। क्वेश्चन है, कक्षा एक और दो के बच्चों के लिए आप किस तरह की कहानी का चयन करेंगे? क्वेश्चन पूछा गया है कक्षा एक और दो के बच्चे हैं तो उनके लिए आप किस प्रकार की कहानी का चयन करेंगे। फर्स्ट ऑप्शन है जो बहुत छोटी हो, सेकंड जिसमें बहुत सारे पात्र हों, थर्ड है जिसमें दो ही पात्र हों, फोर्थ है जिसके शब्द, वाक्य और घटनाओं के वर्णन की शैली चित्रात्मक हो। तो जैसे कि क्वेश्चन पूछा गया है कि कक्षा दो और एक के छात्र हमारे पास में, तो उनके लिए हमें कहानी चॉइस करनी है। तो देखो ऐसा नहीं होता कि हमें छोटी कहानी हो कि उसमें टफ क्वेश्चन दे दिया, टफ वर्डिंग दे दिया और कहानी छोटी हो, उससे भी हमें ज़्यादा लाभ नहीं मिलेगा, बच्चे नहीं सीख पाएंगे। और ऐसा भी नहीं कि बहुत सारे पात्र हों, पात्र ही पात्र हों, तो ये ऐसा भी नहीं होना चाहिए। और जैसे इसमें दिया दो ही पात्र हों, ऐसा भी नहीं होना चाहिए। जो सबसे बेस्ट बेहतरीन ऑप्शन होगा हमारा, जो आंसर देगा वो जिसके क्या होगा, जिसके शब्द, वाक्य और घटनाएं क्या शैली हो जो चित्रात्मक हो, क्योंकि बच्चे क्या चित्रों से बहुत जल्दी सीखते हैं। अगर चित्र होंगे यहाँ पे तो क्या बच्चे सीखेंगे, जैसे जो भी घटना घटित हो रही है वो चित्रों के अकॉर्डिंग हो रही हो तो बच्चे क्या उसे जल्दी से जल्दी सीख जाएंगे। तो क्योंकि दृश्य सामग्री का उन पर इफेक्ट पड़ता है, प्रभाव पड़ता है, तो इसलिए कक्षा दो के लिए जितनी पाठ्य पुस्तक होनी चाहिए वो चित्रात्मक होनी चाहिए और जिससे कि उन्हें बच्चे में अच्छी तरह से सीख पाए। तो आंसर हो जाएगा फोर्थ वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वीडियो को लाइक एंड शेयर करते रहें।
प्राथमिक स्तर पर भाषा शिक्षण की प्राथमिकता होनी चाहिए। फर्स्ट ऑप्शन है केवल बोलकर पढ़ने की क्षमता विकसित करना। सेकंड है कविता और कहानी के द्वारा केवल श्रवण कौशल का विकास करना। थर्ड है बच्चों की रचनात्मकता और मौलिकता को पोषित करना। फोर्थ है बच्चों की चित्रांकन क्षमता का विकास करना। तो देखो हम बात कर रहे हैं प्राथमिक स्तर पर, तो भाषा शिक्षण की प्राथमिकता क्या होनी चाहिए, ये क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो यहाँ पे आया केवल वर्ड, तो हमारा कीवर्ड का काम करता है। अगर यहाँ पे केवल आ जाए, ही आ जाए, वी आ जाए, तो ये क्या होता है, हमारे नेगेटिविटी दर्शाते हैं, इसलिए हम इस ऑप्शन को उठा देते हैं, इसमें हमारा आंसर नहीं है। सेकंड में बोला है कविता और कहानी के द्वारा श्रवण कौशल मतलब सुनना का विकास करना, तो यहाँ पे भी केवल की बात कर रहा है, तो इसलिए यही भी हम ऑप्शन उठा देंगे, तो यहाँ पे भी हमारा आंसर नहीं है। ठीक है, अब बात कर रहा है फोर्थ में बच्चों की चित्रांकन क्षमता का विकास करना, सिर्फ यहां पे चित्रों के बारे में बात कर रहा है। अभी फर्स्ट जो हमने पहला क्वेश्चन देखा था तो उसमें हम चित्रों कहानी की बात कर रहे थे, मगर यहाँ पे ओनली चित्रों की चित्रांकन की बात कर, क्षमता का विकास कर रहा है, बाकी और चीजों की बात नहीं कर रहा, इसलिए हमारा ये भी आंसर नहीं होगा। सबसे बेस्ट आंसर हो जाएगा हमारा थर्ड वाला, क्योंकि बच्चों की रचनात्मकता और मौलिकता को पोषित करना ही हमारा उद्देश्य होना चाहिए, प्राथमिकता होनी चाहिए, इसलिए हमारा आंसर हो जाएगा थर्ड वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगर क्वेश्चन में कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं, जिससे आगामी वीडियो आपका डाउट हम क्लियर कर सकें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वीडियो को लाइक एंड शेयर करते रहें। पढ़ने का प्रारंभ फर्स्ट ऑप्शन है वर्णमाला से होना चाहिए, सेकंड है कहानियों से होना चाहिए, थर्ड है कविताओं से होना चाहिए, फोर्थ है अर्थपूर्ण सामग्री से होना चाहिए। तो यहां पे पढ़ने का प्रारंभ किस प्रकार से होना चाहिए क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। फर्स्ट हम बोला जा रहा है कि वर्णमाला से होना चाहिए, सिर्फ वर्णमाला क्या हम पढ़े देखेंगे वो पढ़ लेंगे, देखेंगे पढ़े, रटंत प्रणाली की तरफ जा रहा है। कहानियों से होना चाहिए, कहानियों से क्या होना चाहिए, जैसे कहानी हमें सुन ली बोल दी, सुन ली बोल दी, इससे भी कोई इफेक्ट नहीं पड़ रहा। कविता से होना चाहिए, कविता हमने सुन ली बोल दी, या देख के पढ़ दी, या कहानी देख के पढ़ दी, इससे हमारा कोई इफेक्ट नहीं पड़ रहा। फोर्थ में बोला जा रहा है कि अर्थपूर्ण, अर्थपूर्ण सामग्री से होना चाहिए, यही हमारा सबसे बेस्ट आंसर होगा, क्योंकि पढ़ने का प्रारंभ हमारा किस प्रकार से होना चाहिए, अर्थपूर्ण, हमारा समझने के तरीके से होना चाहिए, इसलिए जो आंसर हो जाएगा हमारा फोर्थ हो जाएगा। वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करते रहें, और इतनी मेहनत करने के बाद में एक लाइक तो बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भाषा के बारे में कौन सा कथन उचित है। फर्स्ट ऑप्शन है भाषा अनिवार्यतः लिखित होती है, सेकंड है भाषा एक नियमबद्ध व्यवस्था है, थर्ड है भाषा व्याकरण का अनुसरण करती है। फोर्थ है भाषा और बोली में कभी भी कोई भी संबंध नहीं होता है। जैसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि भाषा के बारे में कौन सा कथन उचित है या सही है, तो यहां पर बात कर रहा है कि भाषा अनिवार्यता लिखित होती है। ऐसा नहीं है कि भाषा क्या लिखित ही लिखित हो और बोली नहीं जाती हो, भाषा बोली भी जाती है। ठीक है। दूसरे तीसरे में बोल रहा है कि व्याकरण का अनुसरण करती है, ऐसा नहीं है जिन लोगों को व्याकरण नहीं आती क्या वो भाषा बोल नहीं पाते, क्या वो हम जैसे बात नहीं कर पाते हिंदी में? तो क्या है भाषा क्या है, एक अर्जन होती है, हम जिस इन्वायरमेंट पर रहते हैं उससे क्या आते हैं। फोर्थ में बोल रहा है भाषा और बोली में कभी भी कोई संबंध नहीं हो सकता या संबंध नहीं होता, ऐसा नहीं है, संबंध होता है, जो हम बोलते हैं वही तो भाषा लिखते हैं, वही तो भाषा लिखते हैं, या जो, जो हम बोली जाती है उसी को तो भाषा कहते हैं। तो इसमें क्या संबंध होता है। तो बचता है हमारा सेकंड ऑप्शन, इसमें क्या बोला है कि भाषा एक नियमबद्ध व्यवस्था है। हाँ ये है आंसर हमारा बेहतरीन, क्योंकि भाषा क्या है, एक नियमबद्ध व्यवस्था है। इसमें नियम, इसमें नियम नहीं जुड़ रहा बच्चे, इसमें ऐसा कंफ्यूजन ना हो कि इसमें नियम की बात की, नियम नहीं, नियमबद्ध व्यवस्था है, क्रम बाई क्रम से चलती है हमें। जैसे कि हमने कहा था कि पहले हमारा क्या होता है, पहले हमारा सबसे पहले जो बोला जाता है एक कौशल होता है चार प्रकार के, जो कि बोले जाएंगे कि पहले होता है हमारा सुनना, पहले बच्चा क्या सुनता है, फिर पढ़ता है, फिर बोलता है, फिर लिखता है। ये क्या हमारे एक नियमबद्ध व्यवस्था के अकॉर्डिंग चलते हैं। तो यही हमारा आंसर हो जाएगा सेकंड वाला। वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करते रहें दोस्तों के साथ में, और लाइक तो बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्राथमिक कक्षाओं में रोल प्ले भूर सॉरी भूमिका निर्वाह का उद्देश्य होना चाहिए। फर्स्ट ऑप्शन है बच्चों को अभिनय सिखाना, सेकंड है एक पद्धति के रूप में इसका उपयोग करना, थर्ड है विभिन्न संदर्भों में भाषा प्रयोग के अवसर प्रदान करना, फोर्थ है बच्चों को अनुशासित रखना। तो देखो क्वेश्चन बोला जा रहा है कि प्राथमिक लेवल पर प्राथमिक लेवल पर रोल प्ले का या भूमिका निर्वाह का उद्देश्य होना चाहिए। तो हमारा उद्देश्य हो जाएगा थर्ड वाला, विभिन्न संदर्भों में भाषा प्रयोग के अवसर देना ही हमारा बेहतरीन तरीका होगा, जो कि आंसर थर्ड वाला हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भाषा हमारे परिवेश में बिखरी मिलती है, यह कथन किस पर लागू नहीं होता है? क्वेश्चन नेगेटिव में पूछा है तो नेगेटिव ही आंसर देना है हमें। जैसे कि फर्स्ट ऑप्शन हमारा भाषा प्रयोगशाला पर, अखबार पर, विज्ञान पर और साइन बोर्ड पर। तो फर्स्ट ऑप्शन में बोला जा रहा है प्रयोगशाला पर, सेकंड में अखबार पर, थर्ड बोला है विज्ञान पर, फोर्थ में साइन बोर्ड पर। देखो अखबार में हमारी भाषा होती है, सॉरी यहाँ पे लग गया, ठीक है, अखबार में भाषा होती है, साइन बोर्ड पर भाषा होती है, जैसे होर्डिंग जो हमारे लगे होते हैं आसपास में, रोड पर लगे होते हैं, वो उसमें भी भाषा होती है। विज्ञान में भी हमारी भाषा का प्रयोग होता है। जो भाषा नहीं होती वो क्या होती है, प्रयोगशाला में नहीं होती है। तो ये आंसर हो जाएगा हमारा यही वाला नेगेटिव। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वीडियो को लाइक एंड शेयर करते हैं अपने दोस्तों के साथ में, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और आगामी वीडियो प्राप्त करने के लिए बेल आइकन को प्रेस कर लें। कक्षा में कुछ बच्चे लिखित समय वर्तनी संबंधित त्रुटियां करते हैं, एक भाषा शिक्षक के रूप में आप क्या करेंगे? क्लास में पूछा गया है, इसमें क्वेश्चन पूछा गया है, कक्षा में एक क्लास है आपके पास में जिसमें लिखते समय कुछ वर्तनी कर रहे हैं कुछ बच्चे, तो आप उन त्रुटियों के बारे में क्या करेंगे? जैसे क्वेश्चन बोला गया, ऑप्शन देखते हैं इसके, शब्दों का सही रूप से लिखते हुए बच्चों को दोनों तरह के शब्दों का अवलोकन करने के या करके अंतर पहचानने का अवसर देंगे। सेकंड है, उन्हें सख्त निर्देश देंगे कि वे आगे से गलती ना करें। थर्ड है, उनकी त्रुटियों पर बिल्कुल ध्यान नहीं देंगे। फोर्थ है, उनसे शब्दों के बीस बीस बार लिखने के लिए कहेंगे। देखो ऐसा हमें बिल्कुल नहीं करना है कि ध्यान नहीं देंगे, बीस बीस बार लिखने के लिए कहेंगे, ऐसा भी हमें नहीं करना है। तो हमारी दो, दोनों ऑप्शन हट जाती हैं। आंसर है हमारा फर्स्ट और सेकंड में से। शब्दों का सही रूप से लिखते हुए बच्चों को दोनों तरह के शब्दों का अवलोकन करने के लिए, अंतर पहचानने के लिए अवसर देंगे। हमारा यही सबसे बेस्ट आंसर हो जाएगा, क्योंकि हमें क्या करना है, एक शिक्षक के रूप में बच्चों को लिखते हुए दोनों तरह के शब्द देंगे और उनमें अंतर पहचानने के लिए अवसर देंगे। और जब भी हमारा जिस भी सेंटेंस में या जिस भी ऑप्शन में अवसर वर्ड दिखाई दे आपको, तो ये हमारा पॉजिटिव कीवर्ड का काम करता है और हमें आंसर देता है ये। तो यही हमारा आंसर हो जाएगा फर्स्ट वाला। तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें अपने दोस्तों के साथ में ज़्यादा से ज़्यादा। तो जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।